Hello everyone, once again welcome back to All About Mathematics. If you like our content, don't forget to like, share and subscribe our channel. So आज का हमारा प्रश्न है, यहाँ से हमने एनवेलप के तीन वीडियो बना दिए हैं, जिन्होंने भी नहीं देखे हैं जाके देख सकते हैं। अब हम बाकी बचे हुए प्रश्नों को डिस्कस करते हैं। सो आज का प्रश्न हमें कहता है r equals to A into one plus cos theta. ये हमारे पास एक कार्डियोइड का समीकरण है। तो कार्डियोइड की ध्रुवांतर रेखाओं के सिरों पर समकोण बनाती हुई रेखाओं का हमें एनवलप ज्ञात करना है। तो कार्डियोइड की यदि हम संरचना देखें, हम जानते हैं हमारे पास कार्डियोइड की संरचना कुछ इस प्रकार होती है। यह एक्स अक्ष के ऊपर का भाग होता है, ठीक इसी प्रकार यह एक्स अक्ष के नीचे का भाग होता है। इस प्रकार हमारे पास यह कार्डियोइड होता है। अब यहाँ से इसकी ध्रुवांतर रेखा अर्थात इसके ध्रुव से जाती हुई रेखा, यह कोई रेखा है जो हमारे पास इसकी ध्रुवांतर रेखा होगी। अब यहाँ से इस ध्रुवांतर रेखा के सिरे अर्थात यहाँ से कार्डियोइड की ध्रुवांतर रेखा ध्रुव से होकर जा रही है। अब इसके सिरे अर्थात इस बिंदु पर, इस बिंदु पर यदि हम समकोण बनाएं इस रेखा के सापेक्ष, ध्रुवांतर रेखा के सापेक्ष, तो यह कुछ इस प्रकार बनेगा। तो यह आ गया हमारे पास समकोण बनाती हुई, यहाँ से यह कोण हमारे पास समकोण बन रहा है। और यहाँ से इस अगले सिरे को भी यदि हम इस ध्रुव से मिला दें तो इस प्रकार हमारे पास यह त्रिभुज बन जाएगा, जिसमें यहाँ से इस P, यह बिंदु P है, ये कार्डियोइड पर है। साथ ही इसके निर्देशांक हम ले लेते हैं, यहाँ से R, कैपिटल R ले लेते हैं, कैपिटल R और अल्फा। और यहाँ से इस बिंदु को नामांकित करते हैं Q से, और Q के निर्देशांक हम ले लेते हैं R और थीटा। और यहाँ से यह बिंदु है O, तो यहाँ हमारे पास O P Q त्रिभुज हो गया, समकोण त्रिभुज, जहां से बिंदु P पर हमारे पास क्या है, समकोण है। अब यह हमने दिए गए प्रश्न के अनुसार ही किया है, कार्डियोइड की ध्रुवांतर रेखा ले ली अर्थात OP रेखा हो गई ध्रुवांतर, ध्रुवांतर रेखा के सिरे अर्थात P पर हमने समकोण बना दिया। अब यहाँ से इस PQ रेखा के लिए हमें एनवलप ज्ञात करना है, समकोण बनाती हुई रेखा का एनवलप ज्ञात कीजिए अर्थात PQ रेखा का हमें एनवलप ज्ञात करना है। तो यदि हम यहाँ से देखें P बिंदु हमारे पास कार्डियोइड पर है अर्थात कार्डियोइड के समीकरण को संतुष्ट करेगा, अर्थात यहाँ से यदि हम कोण R, R तो दूरी है मूल बिंदु से, और यहाँ से अल्फा, यहाँ से यह कोण बना रहा है, तो यदि यह कार्डियोइड के समीकरण को संतुष्ट करेगा तो हम क्या लिख सकते हैं, कैपिटल आर बराबर A one plus cos alpha आ जाएगा, क्योंकि यह इसकी समीकरण को संतुष्ट करता है। P हमारे पास कार्डियोइड पर एक बिंदु है, यह आ गई हमारे पास समीकरण एक। अब यह हमारे पास समीकरण एक आ गई। अब यदि हम यहाँ से देखें, यह हमारे पास एक समकोण त्रिभुज बन रहा है। अब समकोण त्रिभुज की ज्यामिति से यदि हम देखते हैं तो कोस थीटा बराबर हमारे पास क्या होता है, चूंकि हम लिख सकते हैं कोस, यहाँ से यदि हम देखें यह कोण हमारे पास क्या बन रहा है, यह कोण हमारे पास बन रहा है अल्फा, और यहाँ से यह कोण इस क्यू बिंदु के निर्देशांक आर थीटा है, तो यह पूरा कोण बन रहा है हमारे पास थीटा। तो यदि हम यहाँ से इस त्रिभुज की ज्यामिति देखें तो यह कुछ इस प्रकार बन रहा है हमारे पास, यहाँ से।
P पर तो हमारे पास समकोण है तो इसे नामांकित कर देते हैं P से। ये P आ गया, P पर है समकोण, यह बिंदु हम Q ले लेते हैं और यह बिंदु हम O ले लेते हैं। तो यहाँ से यह कोण कितना हो जाएगा, यदि हम यहाँ से देखें पूरा कोण थीटा है और यह कोण अल्फा, तो इतनी दूरी का कोण हो जाएगा हमारे पास थीटा माइनस अल्फा। तो यदि हम यहाँ से समकोण त्रिभुज की ज्यामिति से देखें कोस थीटा माइनस अल्फा, हमारे पास कोस थीटा बराबर क्या होता है, कोस थीटा बराबर हम लिखते हैं आधार बट्टे कर्ण। तो आधार हमारे पास यहाँ से OP है, आधार तो हो जाएगा OP बट्टे आधार बट्टे कर्ण। तो यहाँ से कर्ण है हमारे पास OQ। अब यदि प्रश्न के अनुसार देखें यहाँ से O मूल बिंदु से P की दूरी हमारे पास R के बराबर है, क्योंकि यह R अल्फा लिखा है। ठीक इसी प्रकार मूल बिंदु O से Q की दूरी है हमारे पास स्मॉल r, तो यह है हमारे पास कोस थीटा माइनस अल्फा। हम क्या लिख सकते हैं, कोस थीटा माइनस अल्फा लिखा जा सकता है, OP बराबर कैपिटल R और OQ बराबर स्मॉल r। तो यदि हम यहाँ से सरल करें, तो यदि हम यहाँ से वज्र गुणा करके सरल करें, कैपिटल आर बराबर क्या लिख सकते हैं, कैपिटल आर बराबर हमारे पास आएगा small r cos theta minus alpha के बराबर। यह आ गया। अब यह आ गई हमारे पास यहाँ से समीकरण दो। अब समीकरण एक व दो से सरल करके हम क्या लिख सकते हैं, समीकरण एक से यदि हम आर का मान रख दें तो यह आ जाएगा ए गुणा one plus cos alpha, this one equals to हमारे पास r cos theta minus alpha आ जाएगा। अब यदि हम इसे और आगे सरल करें, यहाँ से हम देख सकते हैं अल्फा हमारे पास प्राचल है, तो अल्फा के सापेक्ष हमें अवकलन करना होगा। इससे पहले हम पूरी समीकरण का लॉग ले लेते हैं। अब हम जानते हैं लॉग m गुणा n बराबर क्या होगा, log m plus log n। तो ये हमारे पास क्या बराबर आ गया, log a plus log one plus cos alpha, this one equals to log of r plus log cos theta minus alpha के बराबर आ गया। अब यहाँ से हम अल्फा के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर देते हैं, अल्फा के सापेक्ष आंशिक, अल्फा के सापेक्ष आंशिक अवकलन से, आंशिक अवकलन से। तो यदि हम अल्फा के सापेक्ष यहाँ पर आंशिक अवकलन कर देते हैं तो हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, लॉग ए नियतांक की तरह काम करेगा, इसका अवकलन आ जाएगा जीरो प्लस एक लॉग आर का अवकलन एक बट्टे आर होता है, तो यहाँ से इसका अवकलन आएगा एक बट्टे कोस अल्फा। साथ ही कोस अल्फा का यदि हम अवकलन करते हैं तो यह आएगा माइनस का साइन अल्फा बराबर लॉग आर, नियतांक की तरह काम आएगा, इसका अवकलन जीरो। ठीक इसी प्रकार यहाँ से अवकलन आ जाएगा एक बट्टे cos theta minus alpha, cos theta minus alpha का अवकलन होगा माइनस का साइन थीटा माइनस अल्फा, और माइनस माइनस यहाँ से अल्फा का अवकलन माइनस अल्फा का अवकलन होगा माइनस एक, तो माइनस माइनस हो गया हमारे पास प्लस। इसे यदि हम सरल कर ले तो यह हमारे पास क्या लिखा जा सकता है, यहाँ से हमारे पास मान आ जाएगा साइन अल्फा, चूंकि हम जानते हैं साइन दो थीटा, साइन दो थीटा बराबर होता है दो साइन थीटा कोस थीटा, तो इसी से यदि हम यहाँ पर सरल करें तो हमारे पास इसका मान क्या आ जाएगा, यहाँ से हमारे पास मान आएगा माइनस का दो साइन अल्फा बट्टे दो कोस अल्फा बट्टे दो, और बट्टे में यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, इसी प्रकार हम जानते हैं हमारे पास कोस दो थीटा, कोस दो थीटा बराबर आता है हमारे पास दो कोस स्क्वायर थीटा माइनस का एक यदि पक्षांतरण कर दे तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, कोस दो थीटा प्लस एक बराबर आ जाता है हमारे पास दो कोस स्क्वायर थीटा। तो यदि हम इससे तुलना करें तो यहाँ से हमारे पास मान आएगा प्लस का दो कोस स्क्वायर थीटा के स्थान पर हम लिखेंगे यहाँ से अल्फा बट्टे दो, क्योंकि अल्फा है, अल्फा का अल्फा बट्टे दो जाएगा बराबर। यहाँ से साइन थीटा बट्टे कोस थीटा बराबर टेन थीटा होता तो ये आएगा टेन थीटा माइनस अल्फा। इसे यदि हम सरल करें, दो से दो को काट देंगे, कोस अल्फा बट्टे दो से कोस अल्फा बट्टे दो गया, तो साइन अल्फा बट्टे दो कोस अल्फा बट्टे दो बराबर हम इससे क्या लिख सकते हैं, यह बराबर आ जाएगा हमारे पास टेन अल्फा बट्टे दो बराबर आ जाएगा टेन थीटा माइनस अल्फा, और यहाँ से ऋणात्मक चिन्ह भी साथ आएगा तो माइनस हमने यहाँ पर साथ लगा देना है। अब यदि इसे हम आगे सरल करें तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, यह हमारे पास बराबर आ जाएगा माइनस का टेन थीटा बराबर हम क्या लिख सकते हैं, टेन पाई माइनस थीटा, तो टेन पाई माइनस अल्फा बट्टे दो बराबर आएगा टेन थीटा माइनस अल्फा, यहाँ से माइनस टेन अल्फा बट्टे दो को हमने टेन पाई माइनस अल्फा बट्टे दो लिख दिया। इसे यदि हम सरल करेंगे तो पाई माइनस अल्फा बट्टे दो बराबर आएगा थीटा माइनस अल्फा। इसे यदि हम आगे और सरल करें तो यहाँ से पक्षांतरण कर लेते हैं अल्फा का, तो अल्फा माइनस अल्फा बट्टे दो आ जाएगा, बराबर आ जाएगा थीटा माइनस पाई। इसे यदि हम यहाँ से सरल करते हैं तो अल्फा बट्टे दो बराबर हम यहाँ से लिख सकते हैं थीटा माइनस पाई, और दो को हम वज्र गुणा कर देते हैं तो अल्फा बराबर आ जाएगा दो गुणा थीटा माइनस पाई। इसे यदि हम और सरल करें तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, अल्फा बराबर लिखा जा सकता है दो थीटा माइनस का दो पाई। यह मान आ गया। अब अल्फा का मान हम कहाँ रखेंगे, अल्फा का मान हम यहाँ से समीकरण में रखेंगे जहाँ से हमने यह लिखा है। यहाँ से इस समीकरण को हम तीन नाम दे देते हैं और समीकरण तीन में अल्फा का मान रखने पर तो हम यहाँ से देख सकते हैं समीकरण तीन से। अब तीन में यदि अल्फा का मान रखते हैं तो यह आएगा आर कोस। यहाँ से हमारे पास क्या था, समीकरण आई थी हमारे पास r cos theta minus alpha, तो कोस थीटा माइनस अल्फा का मान है हमारे पास यहाँ से दो थीटा माइनस का दो पाई हम यहाँ पर लिख देंगे बराबर ए गुणा वन प्लस कोस अल्फा था, तो अल्फा का मान हम यहाँ से पुनः प्रतिस्थापित कर देंगे दो थीटा माइनस दो पाई, यह आ गया। इसे यदि हम यहाँ से सरल कर ले तो हमारे पास मान क्या आएगा, आर कोस यहाँ से दो पाई तो हो जाएगा धनात्मक और माइनस का थीटा माइनस दो पाई माइनस का पाई आ जाएगा, बराबर आ जाएगा एक गुणा एक प्लस कोस। इसे हम लिख सकते हैं दो पाई माइनस दो थीटा, क्योंकि हम जानते हैं कोस माइनस थीटा बराबर, क्योंकि कोस माइनस थीटा बराबर हमारे पास बराबर होता है कोस थीटा के। इसे यदि हम आगे और सरल करें तो आर कोस दो पाई माइनस थीटा बराबर हमारे पास क्या लिखा जा सकता है, थीटा के बराबर कोस दो pi minus theta cos theta होगा, गुणा बराबर एक गुणा एक प्लस कोस दो थीटा आ जाएगा, कोस दो पाई माइनस दो थीटा बराबर कोस।
दो थीटा हो गया। इसे यदि हम आगे सरल करें, आर कोस थीटा बराबर ए गुणा एक प्लस कोस दो थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, हमने इससे पहले सूत्र सरल किया था, कोस दो थीटा बराबर दो कोस स्क्वायर थीटा माइनस एक, पक्षांतरण से यहाँ से मान आएगा दो कोस स्क्वायर थीटा। अब यदि हम यहाँ से सरल करें, दोनों पक्षों में कोस थीटा से कोस थीटा हमारे पास कट जाएगा और यहाँ से सरल करने पर मान आ जाएगा आर बराबर दो ए कोस थीटा। यह आ जाएगी हमारे पास अभीष्ट एनवलप की समीकरण और यहाँ से इस प्रश्न का हल। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा अगला प्रश्न हमें कहता है उन वृत्तों का एनवलप हमें ज्ञात करना है जो वक्र आर की घात एन बराबर ए की घात एन कोस एन थीटा की ध्रुवांतर रेखाओं को व्यास मानकर खींचे गए हैं। तो यहाँ से पहले हमें ये वक्र बनाना होगा, फिर यहाँ से इसकी ध्रुवांतर रेखा देखनी है, उसको व्यास मानकर हमें वृत्त बनाना है, उस वृत्त का एनवलप ज्ञात करना है। अब यहाँ से आवश्यक तो है नहीं कि हमें यहाँ से इस वक्र का ग्राफ बनाना ही है, तो इसके लिए हम यहाँ से कर सकते हैं। हमारे पास जो वक्र बनेगा कुछ इस प्रकार तो बनेगा ही। अब यहाँ पर इसी इसके किसी बिंदु को P मान लेते हैं और यहाँ से यदि हम इसकी ध्रुवांतर रेखा ले लेते हैं तो यहाँ से कुछ हम इस प्रकार ले सकते हैं। यहाँ से इसकी ध्रुवांतर रेखा यदि हम लेते हैं तो यह आ जाएगी हमारे पास इस वक्र के लिए ध्रुवांतर रेखा। अब इस ध्रुवांतर रेखाओं को व्यास मानकर हमें एक वृत्त की रचना करनी है। तो यहाँ से यदि हम एक वृत्त बनाए तो यहाँ से इस ध्रुवांतर रेखा को व्यास मानकर बनाया गया है तो हमारे पास वृत्त कुछ इस प्रकार बनेगा जो इस ध्रुवांतर रेखाओं को व्यास मानकर बनाया गया है और यहाँ से इस वृत्त का व्यास हो जाएगा हमारे पास यह है ओपी। अब अर्धवृत्त में यदि हम कोई त्रिभुज बनाएंगे तो अर्धवृत्त में बना हुआ त्रिभुज हमारे पास समकोण त्रिभुज होता है। तो यदि हम यहाँ से देखें, अब इसमें यदि हम यहाँ से यह कोई बिंदु ले लेते हैं यहाँ पर Q, अब यहाँ से इस Q को हम P से और O से दोनों से मिला देते हैं तो यह हमारे पास त्रिभुज बन गया OPQ। और जो अर्धवृत्त में बन रहा है, अर्धवृत्त में बन रहा है, इस कारण यहाँ से हमारे पास यह जो कोण बनेगा यह बनेगा समकोण। और P बिंदु के निर्देशांक हम ले लेते हैं पूर्ववर्ती प्रश्न के अनुसार आर अल्फा और Q का निर्देशांक ले लेते हैं आर थीटा। अब P तो हमारे पास वक्र पर है तो वक्र के समीकरण को संतुष्ट करेगा। वक्र की समीकरण r की घात n बराबर ए की घात n कोस एन थीटा। तो इस वक्र की समीकरण को संतुष्ट करने से r के स्थान पर कैपिटल R लिख देंगे और थीटा के स्थान पर अल्फा लिख देंगे, तो ए की घात n कोस एन अल्फा आ गया। यह आ गया हमारे पास समीकरण एक। अब यहाँ से हमारे पास इसके निर्देशांक आर थीटा है तो यहाँ से यह कोण थीटा होगा और यह कोण हमारे पास P के निर्देशांक आर अल्फा होने के कारण यह कोण होगा अल्फा। अब यदि हम यहाँ से केवल इसी त्रिभुज के यहाँ से इस कोण के निर्देशांक देखें, कोण हमारे पास कितना हो जाएगा, पूरा कोण थीटा और इतना कोण हमारे पास अल्फा था, थीटा माइनस अल्फा। अब यहाँ से समकोण त्रिभुज के कंसेप्ट से यदि हम जाएंगे तो यहाँ पर यदि हम बनाएं, यह हमारे पास यहाँ से कुछ इस प्रकार बन रहा है।
समकोण त्रिभुज। समकोण हमारे पास किस पर बन रहा है? क्यू पर बन रहा है, तो यह कोण हो जाएगा हमारे पास यहाँ से क्यू, और यहाँ से यह बिंदु हम ले लेते हैं ओ, जो कोण है हमारे पास थीटा माइनस अल्फा, यह बिंदु है हमारे पास पी। अब ओ पी देखा यहाँ से आर होगी, यह दूरी आर है तो मूल बिंदु से दूरी है इसकी आर, और ओ क्यू रेखा है हमारे पास यहाँ से स्मॉल are, तो यह हो जाएगी हमारे पास स्मॉल are. अब यहाँ से आधार और कर्ण, आधार और कर्ण हमारे पास कोस थीटा में आएंगे, तो यहाँ से कोस थीटा माइनस अल्फा हम क्या लिख सकते हैं, आधार बट्टे कर्ण, अर्थात ओ क्यू बट्टे ओ पी। आधार है हमारे पास स्मॉल are और कर्ण है हमारे पास कैपिटल आर, तो यहाँ से वज्रगुणा से हम क्या लिख सकते हैं, R cos theta minus alpha बराबर आ जाएगा हमारे पास कैपिटल आर स्मॉल are. यह आ गई, यह आ गई समीकरण दो। अब समीकरण एक और दो से यदि हम सरल करें तो समीकरण एक व दो से यदि हम सरल करें तो समीकरण एक से यदि हम यहाँ पर सरल करें तो यहाँ से कैपिटल आर बराबर क्या लिख सकते हैं, एक गुणा कोस एन अल्फा की घात आ जाएगी हमारे पास एक बट्टे एन। ये समीकरण एक आ गई। अब समीकरण एक से मान हम समीकरण दो में रख देंगे तो स्मॉल are बराबर हम क्या लिख सकते हैं, कैपिटल आर का मान है एक गुणा कोस एन अल्फा की घात आएगी हमारे पास एक बट्टे N cos theta minus alpha आ जाएगा। अब यहाँ से इस समीकरण तीन आ गए, समीकरण तीन का हम अल्फा के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर देंगे। पहले लॉग ले लेते हैं तो लॉग आर बराबर लॉग ए आ जाएगा, प्लस यहाँ से इसे हम लिख सकते हैं एक बट्टे n log cos n alpha आ जाएगा, plus log cos theta minus alpha आ जाएगा। यह हमने कैसे लिखा है, क्योंकि हम जानते हैं लॉग एम गुणा एन बराबर तो हमारे पास लिखा जाता है log m plus log n के बराबर, और यहाँ से लॉग एम की घात एन बराबर हमारे पास लिखी जाती है एन लॉग एम के बराबर। तो यहाँ से अगर हम लॉग लेते ये लॉग आता आता, यहाँ से इस पूरे का लॉग आता तो यह आता log a plus log cos n alpha की घात एक बटे एन, तो एक बटे एन हमने आगे लगा दिया, लॉग कोस एन अल्फा लिख दिया और plus log cos theta minus alpha लिख दिया। अब यहाँ से हम अल्फा के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर देंगे तो यहाँ से हम लिख सकते हैं अवकलन कर दिया differentiation with respect to alpha. तो अल्फा के सापेक्ष यदि हम आंशिक अवकलन करते हैं, यहाँ से क्या आएगा, लॉग आर नियतांक की तरह काम आएगा तो इसका अवकलन आएगा जीरो। यहाँ से हमारे पास अवकलन आ जाएगा इसके लिए, इसको यदि हम सरल करते हैं तो यहाँ से हमारे पास अवकलन लॉग ए का अवकलन जीरो, क्योंकि नियतांक की तरह काम आएगा, एक बट्टे एन नियतांक ऐसा कैसा आ गया, लॉग कोस एन अल्फा का अवकलन एक बट्टे कोस एन अल्फा आ जाएगा। कोस एन अल्फा का अवकलन आएगा हमारे पास साइन एन अल्फा, वो भी ऋणात्मक में, और एन अल्फा का अवकलन आएगा गुणा में एन आ जाएगा, प्लस यहाँ से कोस थीटा माइनस अल्फा का log cos theta minus alpha का अवकलन आएगा एक बट्टे cos theta minus alpha, cos theta minus alpha का अवकलन आएगा साइन थीटा माइनस अल्फा, वो भी माइनस, और माइनस अल्फा का अवकलन माइनस होगा, माइनस माइनस गुणा होकर प्लस हो गया। इसे यदि हम सरल करें तो एन से एन कट जाएगा, यहाँ से हमारे पास माना जाएगा माइनस का टेन एन अल्फा प्लस का टेन।
थीटा माइनस अल्फ़ा बराबर आएगा ज़ीरो। इसे यदि हम सरल कर लें, यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, टेन थीटा माइनस अल्फ़ा बराबर हम क्या लिख सकते हैं, टेन अल्फ़ा एन अल्फ़ा के पक्षांतरण से। इसे यदि हम आगे और सरल करें तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ से हम जानते हैं टेन एन अल्फ़ा को हम क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा माइनस अल्फ़ा को ऐसा का ऐसा रहने देंगे और यहाँ से टेन एन अल्फ़ा को हम लिख सकते हैं tan m pi plus n alpha के बराबर। यहाँ से एम हमारे पास एक पूर्णांक है, इसे यदि हम सरल करें तो थीटा माइनस अल्फ़ा बराबर क्या लिखा जा सकता है, m pi plus n alpha. इसे यदि हम सरल करें, अल्फ़ा का पक्षांतरण कर देते हैं और एम पाई का इधर पक्षांतरण कर देते हैं, थीटा माइनस एम पाई बराबर हमारे पास क्या आएगा, अल्फ़ा प्लस अल्फ़ा यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से हमने इसका पक्षांतरण करना है तो यह आ जाएगा हमारे पास। अब यहाँ से हमने अल्फ़ा का यहाँ पक्षांतरण किया था तो अल्फ़ा कॉमन ले लेंगे, वन प्लस एन आ जाएगा यहाँ से। तो अल्फ़ा बराबर हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, थीटा माइनस पाई एम बट्टे एक प्लस एन। अब यहाँ से जो अल्फ़ा का मान आया है हम यहाँ से उठा के समीकरण तीन में प्रतिस्थापित कर देंगे, जो हमारे पास यहाँ पर यह है। अब यदि समीकरण तीन में हम अल्फ़ा का मान प्रतिस्थापित कर दें तो हमारे पास यहाँ से हल आ जाएगा। तो यहाँ से हम समीकरण तीन से लिख सकते हैं, समीकरण तीन से आर बराबर आ जाएगा ए गुणा कोस एन गुणा थीटा माइनस एम पाई है ये, और बट्टे में है हमारे पास एक प्लस एन, और इसकी घात है हमारे पास एक बट्टे एन गुणा कोस थीटा माइनस अल्फ़ा था तो theta minus theta minus m pi बट्टे में है हमारे पास एक प्लस एन। तो यह आ जाएगी हमारे पास अभीष्ट एनवलप की समीकरण, जो हमारे इस प्रश्न का हल है। इसके साथ हमने एनवलप के एक भाग के सारे क्वेश्चन कर लिए हैं। मैं आशा करती हूँ आपको हल समझ आया। धन्यवाद।